आज की वीडियो में तीन ऐसे अनाज के बारे में बात करेंगे जिनको अगर अपनी डाइट में यानी कि अपने खान पान में शामिल करते हैं तो ज़िंदगी भर आपको कैल्शियम की कमी नहीं होगी। कैल्शियम हमारे शरीर के लिए बेहद ज़रूरी है। कैल्शियम की कमी के कारण शरीर में अनेकों स्वास्थ्य संबंधी समस्याएं होने लगती हैं, जैसे हड्डियों का कमज़ोर होना, बालों का टूटना झड़ना, जोड़ों में दर्द, कमर में दर्द, खून की कमी, स्किन का ड्राई और डल होना। इन सभी समस्याओं का रामबाण इलाज है कैल्शियम से भरपूर ये तीन अनाज। आज का वीडियो बहुत ही इन्फॉर्मेटिव होने वाला है। Please keep watching this video till the end. Jai mata di friend, welcome back to Shri Ambika ji all in one. If you watching me first time, this is Anju Singh and you watching Shri Ambika ji all in one. Friends, हमारे खान पान में कार्बोहाइड्रेट बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं, जिन्हें हम आमतौर पर गेहूं की रोटी या चावल के रूप में कंज्यूम करते हैं। लेकिन क्या आपको पता है, गेहूं के अलावा भी कुछ ऐसे अनाज हैं जिनमें गेहूं से ज़्यादा पौष्टिक तत्व पाए जाते हैं, गेहूं से ज़्यादा मिनरल्स एंड विटामिन हैं। ये आपके शरीर को गेहूं से ज़्यादा ताकत देते हैं। साथ ही कैल्शियम की कमी को तो पूरा करते ही हैं, इसका सेवन करने से आपके शरीर में आयरन की कमी भी नहीं होगी, ना ही आपके शरीर में खून की कमी होगी, चेहरे में ग्लो आएगा, बालों का टूटना झड़ना बंद होगा, शरीर में चुस्ती फुर्ती को बढ़ाते हैं। तो सबसे पहले अनाज की हम बात करते हैं जो है बाजरा, जिसको इंग्लिश में पर्ल मिलेट कहते हैं। ये कैल्शियम मैग्नीशियम से भरपूर है। इसका सेवन करने से कभी भी शरीर में कैल्शियम की कमी नहीं होती। ये एक मोटा अनाज है जो आपकी हार्ट की health के लिए भी बहुत अच्छा है। ये जिन लोगों को हाई बीपी की प्रॉब्लम है उनके लिए बाजरे की रोटी बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। बाजरे में कैल्शियम मैग्नीशियम के साथ साथ पोटेशियम भी पाया जाता है, जो शरीर से बैड कोलेस्ट्रॉल को कम करता है। और आपको अगर हाई बीपी की प्रॉब्लम है तो ये आपके लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है, क्योंकि इसमें हाई फाइबर पाया जाता है। इसके अलावा जो डायबिटिक पेशेंट हैं, यानी कि जिनको शुगर की प्रॉब्लम है, उनके लिए भी बाजरा बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल है, क्योंकि बाजरे का सेवन करने से ब्लड शुगर लेवल में स्पाइकस बहुत कम हो जाते हैं, बिकॉज बाजरा आपकी ब्लड में ग्लूकोज लेवल को स्टेबलाइज करता है। बाजरा पेट से जुड़ी समस्याओं के लिए भी बहुत लाभकारी है, क्योंकि ये आपके डाइजेशन को इम्प्रूव करता है। अगर आपका डाइजेशन सही रहेगा तो आपका पेट से संबंधित समस्याएं होंगी नहीं, जैसे गैस, पेट का फूलना, कब्ज, पेट में दर्द, इस तरह की सभी समस्याओं से आपको छुटकारा मिलता है। ये आपके गुर्दों से टॉक्सिन्स यानी कि विषैले पदार्थों को बाहर निकालता है और शरीर में चुस्ती फुर्ती लेकर आता है।
बाजरा आपके वेट लॉस करने में यानी कि आपके बढ़े हुए वज़न को घटाने में भी बहुत हेल्प करता है, क्योंकि बाजरे में ट्रिप्टोफेन नाम का एक कंपाउंड पाया जाता है जो कि एक अमीनो एसिड है। जब आप बाजरे की रोटी या बाजरे को कंज्यूम करते हैं तो इसे खाने के बाद आपको बहुत देर तक भूख नहीं लगती, क्योंकि ये धीरे धीरे पचता है। इस तरह से आप अपना वेट कम कर सकते हैं इसे खाकर। बाजरा स्ट्रेस को कम करने में काफ़ी हेल्प करता है। स्ट्रेस बहुत सारी बीमारियों, बहुत सारी समस्याओं का कारण है, तो स्ट्रेस से अगर आपको बचना है, तनाव मुक्त रहना है, तो बाजरे की रोटी खाइए, बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल है। बाजरे में selenium, vitamin C and E भी पाया जाता है, जो आपकी स्किन के लिए बहुत ही अच्छा होता है। बाजरे को अगर आप खाने के साथ साथ अपनी स्किन केयर में लाते हैं, जैसे इसका फेस पैक बनाकर अपने चेहरे पे आप लगाते हैं या हाथों पे आप लगाते हैं, तो आपको सन टैन यानी कि जिसको आप सनबर्न भी बोलते हैं, वो समस्या आपकी बिल्कुल ख़त्म होती है। चेहरे के दाग धब्बों को कम करके चेहरे में निखार लेकर आता है, साथ ही स्किन कैंसर से भी बचाता है। बाजरे में प्रोटीन भी भरपूर मात्रा में पाया जाता है, इसीलिए जब आप इसका सेवन करते हैं तो आपके बालों को ये टूटने झड़ने से बचाता है, साथ ही आपकी immunity यानी कि रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है। चलिए तो अब बात कर लेते हैं दूसरे अनाज के बारे में जो कैल्शियम और आयरन से भरपूर है। इसका नाम है ragi. इंग्लिश में इसको फिंगर मिलेट के नाम से जाना जाता है। इसका सेवन बच्चे, बड़े, बुजुर्ग सभी कर सकते हैं, क्योंकि ये आपकी हड्डियों और दांतों को मजबूत करता है, साथ ही साथ दिमाग के विकास में भी सहायक है। इसलिए बच्चों को इसका सेवन ज़रूर कराना चाहिए। ragi में कैल्शियम प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। प्रतिदिन अगर आप एक कप ragi का सेवन करते हैं तो आपके शरीर में कभी भी कैल्शियम और आयरन की कमी नहीं होगी। फ्रेंड्स, आपको बता दूं, इसमें पाए जाने वाला अमोनिया एसिड आपके चेहरे के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। आप इसका सेवन करते हैं तो आपके चेहरे पे झुर्रियाँ नहीं होंगी, चेहरे पे चमक बनी रहेगी, लंबे समय तक आपकी स्किन जवान नज़र आएगी। खून की कमी तो कभी हो ही नहीं सकती, क्योंकि इसमें आयरन भरपूर मात्रा में पाया जाता है। जिनको अमीनिया की प्रॉब्लम है उनको ragi का सेवन ज़रूर करना चाहिए। इसको आप आटे के रूप में, दलिए के रूप में या फिर इसको अंकुरित करके आप खा सकते हैं। जब आप इसको अंकुरित करके खाते हैं तो ये और भी ज़्यादा लाभकारी हो जाती है। जिन लोगों को हड्डियों में दर्द रहता है, जोड़ों में दर्द रहता है, अर्थराइटिस की प्रॉब्लम है, उन लोगों को ragi का सेवन ज़रूर करना चाहिए। ragi भी आपके बढ़ते हुए वज़न को घटाने में सहायक है।
इसे खाने के बाद भी आपको काफ़ी देर तक भूख नहीं लगती और आप इसे खाकर आसानी से अपना वज़न घटा सकते हैं। देखने में ये बिल्कुल सरसों की तरह लगती है, लेकिन ये एक अनाज है जो इजीली आपको किसी भी ग्रोसरी स्टोर में मिल जाएगा। डायबिटिक पेशेंट भी अगर इसका सेवन करते हैं तो ये बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। ragi आपकी ओवरऑल health के लिए हर तरह से फ़ायदेमंद है, हर उम्र के लोग इसका सेवन कर सकते हैं। फ्रेंड्स, अब बात कर लेते हैं तीसरे अनाज के बारे में, जिसका नाम है ज्वार। आप सभी जानते हैं और इंग्लिश में इसको ब्रूम कॉर्न कहते हैं। ज्वार हमारी सेहत के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल है, गुणों की खान है, क्योंकि इसमें कैल्शियम, मिनरल्स, प्रोटीन भरपूर मात्रा में पाया जाता है। इसलिए इसे खाने से शरीर में एनर्जी भी आती है, आपका स्टेमिना बूस्ट होता है, आपकी immunity बूस्ट होती है। जिन लोगों को ओवरवेट की प्रॉब्लम है, यानी कि वज़न बढ़ गया है, उनके लिए ज्वार किसी वरदान से कम नहीं है, क्योंकि ज्वार में काफ़ी मात्रा में कम कैलोरीज होती हैं। काफ़ी कम मात्रा में कैलोरीज होने की वजह से ये आपके लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल है। इसमें पाए जाने वाले विटामिन, मिनरल्स और कैल्शियम शरीर में किसी भी तरह की गैस की समस्या नहीं होने देते। बवासीर की जिन लोगों को तकलीफ़ है, उन लोगों को हर रोज़ ज्वार की रोटी खानी चाहिए। इस समस्या से छुटकारा बहुत आसानी से मिल जाता है अगर आप डेली ज्वार की रोटी खाते हैं। यहाँ तक कि जिन लोगों को गठिया की समस्या है, उनके लिए भी ज्वार की बनी रोटी, ज्वार किसी भी तरह से आप खाइए, बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा करता है। ज्वार की रोटी अगर आप खाते हैं तो आपको कभी भी कब्ज और बवासीर की समस्या नहीं होगी। ज्वार के आटे का पेस्ट बनाकर अगर आप चेहरे पे लगाते हैं तो आपके कील मुहासे बिल्कुल ख़त्म हो जाते हैं और दाग धब्बे भी कम हो जाते हैं। फ्रेंड्स, ये भी आपके वज़न को कम करने में उतने ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है, क्योंकि जब आप इसको खाते हैं तो काफ़ी देर तक ये आपके पेट में रहता है, आपको देर तक भूख नहीं लगती और आसानी से आप अपना वज़न कम कर सकते हैं एक हेल्दी खाने के साथ में। इन तीनों ही अनाजों का अगर आप सेवन करते हैं तो आपका वात, कफ और पित्त, ये तीनों ही चीज़ें बैलेंस रहती हैं। शरीर में जब ये तीनों चीज़ें बैलेंस रहेंगी तो किसी तरह के रोग आपके शरीर में होंगे ही नहीं। आपके शरीर की immunity को ये बूस्ट करते हैं। जब आपके शरीर में प्रोटीन, कैल्शियम और आयरन की कमी कभी नहीं होगी अगर आप इन तीनों अनाजों को अपनी डाइट में शामिल करते हैं। आपकी हड्डियाँ, आपके स्किन, आपके बाल हमेशा जवां नज़र आएंगे।
दिन में आप डेली एक बार इन तीनों अनाजों का सेवन करें। या तो आप हफ्ते में दो दो बार करके इनको खा सकते हैं, या फिर एक अच्छा ऑप्शन ये है कि आप इन तीनों आटे को गेहूं के आटे में मिलाकर रखें और डेली इसकी रोटियां बना के खाएं। इस तरह से ये तीनों अनाज आप डेली खा सकते हैं और आप देखेंगे 10 से 15 ही दिनों में अपने शरीर में आपको पॉजिटिव चेंजेस नज़र आने लगेंगे। इसके साथ ही एक ज़रूरी टिप मैं आपको यहाँ पर देना चाहूँगी, पानी आप सही मात्रा में पिएं। 2.5 से 3 लीटर पानी आप डेली पिएं और खाने और पानी के बीच में हमेशा 45 मिनट का गैप ज़रूर रखें। और सबसे ज़रूरी बात, हमेशा खुश रहिए, एक पॉजिटिव एटीट्यूड फॉलो कीजिए। तो फ्रेंड्स, ये था मेरा आज का वीडियो। आपको पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए, क्योंकि आपके लाइक करने से मुझे मिलती है ढेर सारी मोटिवेशन आपके लिए ऐसी ही वीडियो बनाने की। मिलती हूँ मेरी नेक्स्ट वीडियो में। Be positive, be happy.